बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. आज हमने बनाए हैं तले हुए आलू और गोश्त का सालन। ये बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही सिंपल सी और आसान सी रेसिपी है और खाने में उतनी ही टेस्टी डिलीशियस रेसिपी है, बहुत ही मज़े की बनती है। आप इस रेसिपी को इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगी आपको। और यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली पे, और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत होगी। सबसे पहले एक कुकर में आधा कप तेल डाला है। इसमें हम दो मीडियम साइज़ के आलू को छील के हमने टुकड़ों में कट कर लिया बड़े-बड़े, और इसे गोल्डन फ्राई कर लेना। लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है इसमें पाँच से छः मिनट तक, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे। तो ये देखिए आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे निकाल के साइड में रख देंगे। और इसी तेल में अब हम यहाँ पर प्याज डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के प्याज ली हैं। इन्हें हमने अच्छे से कच्चा पक्का फ्राई करना है। उसके बाद इसमें से आधे प्याज हम निकाल लेंगे और आधे को इसी में छोड़ देंगे। तो वो आगे बताते हैं। तो ये देखिए प्याज हमारे हल्के से फ्राई हो चुके हैं। तब तक हम यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, तीन हरी मिर्च ली है और यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, तकरीबन दो टेबल स्पून के। ये डंठल है हरे धनिया के, इसको पीस के लेना है। और आधे प्याज हम निकाल लेते हैं, इसे भी हम अलग से पीस लेंगे, इसका पेस्ट बनाना है। तो ये निकाल के रख दिए हैं। और ये जो प्याज है इसमें कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे ताकि इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और मसालों की अच्छी सी खुशबू भी हो जाएगी। तो दो तेज़ पत्ते के टुकड़े करके डाल दिए हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया, एक बड़ी इलायची ली है, दो तीन लौंग ली है, आठ दस दाने काली मिर्च के लिए हैं। इन सभी को अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक प्याज के फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है, बिल्कुल बढ़िया सा। अब हमने यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट डालना है। तो मैं यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट डालते रही हूँ तकरीबन दो टेबल स्पून, और इसे अच्छे से भून लेना है एक मिनट के लिए। अब हम यहाँ पर इसमें मटन डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मटन लिया है और इसे अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। इस मटन को हमने तकरीबन छः से आठ मिनट तक अच्छे से भूनना है, जब तक कि इसकी जो कच्ची स्मेल होती है वो ख़त्म ना हो जाए। मटन में एक अजीब सी स्मेल होती है जो अगर आप अच्छे से उसकी भुनाई नहीं करेंगे तो वो पूरे खाने के टाइम आती है। तो मैंने मटन को बहुत ही अच्छे से भून लिया है। अब हमने जो प्याज पीस के रखे थे उसे डाल देंगे, फ्राई किए हुए प्याज है जिसे हमने पीस के ले लिया है। अब यहाँ पर पाउडर मसाले डालेंगे, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर डालेंगे, डेढ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे, डेढ़ टेबल डेढ़ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे और नमक टेस्ट के हिसाब से। इन सभी को दो मिनट के लिए अच्छे से मटन के साथ भून लेना है। मटन और चिकन जब भी आप बनाएं तो बहुत अच्छे से भुनाई ज़रूर करें। अब हमने जो टमाटर, हरी मिर्च, हरे धनिया का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और इसको भी साथ में भूनेंगे। चार पाँच मिनट और अच्छे से भुनाई करेंगे हम इस, इसकी, या जब तक कि मसाले में से तेल बाहर नहीं आ जाता तब तक आपने इसको अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है मसालों में से और ये अच्छे से भून चुका है। अब हमने मटन को गलाने के लिए इसमें पानी शामिल करना है।
मैं यहाँ पर इसमें दो गिलास पानी डाल रही हूँ। पहले एक गिलास पानी डाल के इसे मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें एक गिलास पानी और शामिल करेंगे, क्योंकि मटन को गलने में टाइम लगता है, इसलिए इसमें पानी थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। अब हम इसे कवर कर देंगे और तकरीबन चार से पाँच प्रेशर आने तक कुक करेंगे, या जब तक कि मटन अच्छे से गल नहीं जाता। मटन को नाइन्टी फाइव परसेंट तक गल जाना चाहिए। मीडियम फ्लेम पे सीटी लेना है, प्रेशर लेना है आपने, और इसका प्रेशर रिलीज़ होने देना है अपने आप से। तो यहाँ पर देखिए चेक कर लेते हैं मटन कितना गला है, और ये काफ़ी अच्छी सी महक रहा है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो थोड़ा सा पानी इस पर डालेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। और ये देखिए अच्छे से गल चुका, हल्की सी कसर है। अब हमने मटन को पहले से भून लिया था, इसलिए भूनने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हमने तले हुए आलू शामिल कर दिए। आलू को तलने से ये होता है कि ये बहुत जल्दी घुलते नहीं हैं, एक हल्की सी कोटिंग आ जाती है इसमें, तो उसकी वजह से ही वैसे ही शेप में रहते हैं। अब एक प्रेशर और ले लेते हैं मीडियम फ्लेम पर, इससे जो आलू में बची हुई कसर है वो पूरी हो जाएगी और मटन भी अच्छे से गल जाएगा। तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही बढ़िया से हमारे आलू भी गल चुके हैं, मटन भी गल चुका है। अब हम इसमें हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे। आगे कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं, अपने आप में कंप्लीट है। और इसकी रंगत देखिए बहुत ही खूबसूरत आई है। तो बस इसे डिश आउट करते हैं फटाफट से। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही मज़े का लगता है। एक बार इस रेसिपी को ऐसे ही बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं, हमारी रेसिपीज़ आप अगर आपने ट्राई की है तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिए। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय।